आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
नमस्कार दोस्तों, हमारा प्रश्न है कि दोस्तों यहाँ पर मैं प्रश्न में बोला गया है कि निकिल, जिसका हमें यहाँ पर क्या दिया गया है, परमाणु क्रमांक दिया गया है जो कि कितना है 28, और बोला गया है कि एक ऋणावेशित युक्त मोनोडेंटेट लीगैंड जो कि हमने यहाँ पर क्या माना है एक्स माइनस, ठीक है, और इसके साथ जो संयुक्त होकर क्या कर रहा है, अनुचुंबकीय जटिल बना रहा है जो कि क्या है एन आई एक्स फोर, ठीक है, और इस पे क्या है दोस्तों टू माइनस आयन है। अब दोस्तों यहाँ पर हमें बोला गया है कि निकिल में जो अयुग्मित इलेक्ट्रॉन की संख्या है, ठीक है, और साथ में जटिल आयन की ज्यामिति क्रमशः क्या होगी, ये हमें प्रश्न में पूछा गया है। तो दोस्तों सबसे पहले ये जो हमें संकुल यौगिक दिया गया है, ठीक है, यहाँ पर दोस्तों ये जो हमारा संकुल यौगिक है, ये संकुल यौगिक दोस्तों किस तरह से यहाँ पर हमें दिया गया है, इसकी जो संरचना बनेगी ये है हमारे पास इस तरीके से एन आई, ठीक है, और यहाँ पर है एक्स फोर, और यहाँ पर क्या है टू माइनस आयन है। अब दोस्तों सबसे पहले हम यहाँ पर क्या करेंगे, केंद्रीय धातु परमाणु को पहचानेंगे। तो यहाँ पर दोस्तों हमारा जो निकिल है ये हमारा क्या होगा दोस्तों, यहाँ पर हमारा केंद्रीय धातु परमाणु के रूप में उपस्थित है ये, ठीक है। तो हम कह सकते हैं कि ये हमारा क्या है यहाँ पर केंद्रीय धातु परमाणु, ठीक है, तो हम कह सकते हैं कि ये हमारा केंद्रीय धातु परमाणु है, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पर हमें सबसे पहले क्या करेंगे, सबसे पहले हम इलेक्ट्रॉन की संख्या देखते हैं कि इसमें अयुग्मित इलेक्ट्रॉन कितने हैं, उसके आधार पर हम क्या करेंगे दोस्तों, इसके चुंबकीय और अनुचुंबकीय की व्याख्या करेंगे। तो सबसे पहले दोस्तों यहाँ पर मैं इसकी संरचना बना लेता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर सबसे पहले मैं इसकी, तो दोस्तों हम जानते हैं कि जो हमारी संरचना बनेगी तो संरचना इसकी क्या होगी, इसका पहचान हम किस तरह से करेंगे। इसमें दोस्तों यहाँ पर हम संकरण को पहचानेंगे कि इसमें कौन सा संकरण हो रहा है, और इस संकरण के आधार पर, इस संकरण के आधार पर हमें क्या पता चलेगा, हमें इसकी संरचना पता चलेगी कि इसकी संरचना वर्ग समतलीय होगी, चतुष्फलकीय होगी या फिर क्या होगी, ठीक है। तो सबसे पहले यहाँ पर हम क्या निकालेंगे, संकरण निकालेंगे कि इसमें कौन सा संकरण है। तो दोस्तों सबसे पहले ये जो हमारा निकिल है इसके लिए हमें यहाँ पर क्या दिया गया है, 28 इसका परमाणु क्रमांक दिया गया है, ठीक है। तो सबसे पहले दोस्तों ये जो हमारा है निकिल, ये जो हमारा निकिल का परमाणु है, ठीक है, इसकी हमें इलेक्ट्रॉनिक विन्यास लिख लेते हैं जो कि यहाँ पर किस तरह से हो जाएगी। यहाँ पर हमें दिया गया है इसका 28, तो हम कह सकते हैं कि इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास क्या होगा, यहाँ पर हो जाएगा हमारा one S two, two S two, two P six, three S two, three P six, four S two. तो कितने हो गए, हम गिन लेते हैं यहाँ पर, ये हो गए 10, ये हो गए हमारे 18, 19, 20। अब यहाँ पर 8 इलेक्ट्रॉन और ये हो गया हमारा थ्री डी एट। तो इसलिए इस तरह से दोस्तों हमने क्या कर लिया, इस तरह से हमने 28 इलेक्ट्रॉन को व्यवस्थित कर लिया, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पर हम देखें, अगर मैं दोस्तों इसके दो इलेक्ट्रॉन को यहाँ से बाहर निकालूं तो यहाँ पर सबसे पहले मैं इसके कक्षक बना लेता हूँ। ये हो गया हमारा थ्री डी के लिए, ये हो गया हमारा फोर एस के लिए और ये हो गया हमारा फोर पी के लिए, ठीक है। तो इस तरह से हमने बना लिया। अब दोस्तों इस ब्लॉक को हम बना लेते हैं। ये हो गया हमारा थ्री डी के लिए कितने बनते हैं, पाँच, ये हो गया तीन, चार और पाँच, ये एस के लिए है, और पी के लिए कितने बनते हैं, तीन।
ठीक है, तो इस तरह से हमने इसे बना लिया। अब दोस्तों हम कह सकते हैं ये हो गया हमारा थ्री के लिए, ये हो गया हमारे फोर एस के लिए और ये हो गया हमारा फोर पी के लिए। अब दोस्तों थ्री में हमारे कितने हैं, आठ इलेक्ट्रॉन है, तो मैं इस तरह से चक्रण दिखा देता हूँ। ये हो गया हमारा क्लॉकवाइज और ये हो गया हमारा एंटी क्लॉकवाइज, तो इसमें हमने इसमें आठ दिखा दिया। अब दोस्तों यहाँ से टू प्लस है, मतलब कि दो इलेक्ट्रॉन बाहर निकले और किससे निकल गए, एस से निकल जाएँगे, तो एस में क्या हो जाएगा, ये कक्षक जो है वो खाली रह जाएगा। ठीक है, अब दोस्तों यहाँ पर हमें संकरण बताना है। दोस्तों यहाँ पर जो हमें संकरण देखने को मिलेगा, यहाँ पर क्या है, एक्स फोर है। एक्स फोर मतलब कि क्या है, एक यहाँ पर भरे जाएँगे, एक यहाँ पर, एक यहाँ पर और एक यहाँ पर। तो यहाँ पर दोस्तों हमें जो संकरण देखने को मिलेगा वो हमारे फोर एस और फोर पी के बीच में होगा, और इसे हम किस नाम से जानते हैं, फोर एस का एक पार्टिसिपेट करेगा तो ये होगा एस, और पी के तीन पार्टिसिपेट करेंगे तो ये हो गया हमारा एस पी थ्री संकरण। ठीक है, तो हम कह सकते हैं कि यहाँ पर संकरण कौन सा देखने को मिल रहा है, वो है हमारा एस पी थ्री संकरण। ठीक है, अब दोस्तों हम कह सकते हैं कि यहाँ पर हमने क्या देखा, हमने दोस्तों यहाँ पर देखा कि यहाँ पर हमारे क्या है, अयुग्मित इलेक्ट्रॉन भी उपस्थित हैं। ठीक है, तो हम कह सकते हैं कि यहाँ पर हमारे अयुग्मित, ठीक है, अयुग्मित इलेक्ट्रॉन भी उपस्थित हैं, और अयुग्मित इलेक्ट्रॉन अगर उपस्थित है दोस्तों तो ये हमारा क्या होगा, ये होगा दोस्तों हमारा अनुचुंबकीय जटिल। ठीक है, तो हम कह सकते हैं कि यहाँ पर क्या होगा, ये होगा हमारा अनुचुंबकीय। ठीक है, तो अब दोस्तों सबसे पहले हमने यहाँ पर क्या कर लिया, हमने दोस्तों यहाँ पर संकरण पहचान लिया। संकरण कौन सा होने हो रहा है यहाँ पर, sp3 संकरण। ठीक है, तो दोस्तों हम जानते हैं कि जो हमारी sp3 संकरण है इसकी जो संरचना होती है वो क्या होती है दोस्तों, वो होती है हमारी ज्यामिति क्या हो जाएगी, चतुष्फलकीय। ठीक है, तो हम कह सकते हैं कि इसकी जो संरचना बनेगी वो क्या बनेगी, चतुष्फलकीय। ठीक है, तो हम कह सकते हैं कि जो हमें यहाँ पर संरचना या फिर हम कह सकते हैं कि ज्यामिति, ठीक है, ज्यामिति वो हमें क्या देखने को मिलेगी, वो मिलेगी हमें चतुष्फलकीय। अब दोस्तों यहाँ पर हम इसकी संरचना बना लेते हैं, ये हमारे संकुल यौगिक का। अब दोस्तों यहाँ पर इसकी जो संरचना बनेगी वो किस तरह से बनेगी वो हम यहाँ पर बना लेते हैं। तो दोस्तों हम जानते हैं कि जो चतुष्फल की संरचना है, यहाँ पर सबसे पहले हम क्या करेंगे, जो हमारे केंद्रीय धातु परमाणु है निकिल, इसे हम मध्य में रखेंगे। ठीक है, अब दोस्तों यहाँ पर हमारे लिगेंड क्या है, एक्स के रूप में है, तो हमारे चार एक्स इस तरह से व्यवस्थित होंगे। ये हो गया पहला एक्स, ये हो गया हमारा दूसरा एक्स, ये हो गया हमारा तीसरा एक्स और ये हो गया हमारा चौथा एक्स। ठीक है, तो इस तरह से दोस्तों ये क्या रहेंगे, निकिल से जुड़े रहेंगे। ठीक है, तो ये इस तरह से जुड़े रहेंगे। ठीक है, अब दोस्तों यहाँ पर मैं इसकी संरचना इस तरह से बना लेता हूँ। ये हो गए हमारे इस तरह से, और ये क्या होते हैं, एक दूसरे से इस तरह से डॉटेड स्ट्रक्चर में जुड़ेंगे। ठीक है, तो ये हो गया हमारा इस तरीके से। और ये जो हमारी पूरी संरचना है दोस्तों, इस संरचना को हम क्या कहते हैं, इस संरचना की ज्यामिति को हम कहते हैं चतुष्फल की संरचना। और यही दोस्तों मैं प्रश्न में बोला गया था कि हमें यहाँ पर इलेक्ट्रॉन की संख्या बतानी थी, अयुग्मित इलेक्ट्रॉन की संख्या। तो हम कह सकते हैं कि अयुग्मित इलेक्ट्रॉन की संख्या यहाँ पर क्या है, दो है। और इसी कारण से दोस्तों ये हमारा क्या होगा, ये होगा हमारा अनुचुंबकीय। ठीक है, तो हम कह सकते हैं कि यहाँ पर हमें दो दो यहाँ पर अयुग्मित इलेक्ट्रॉन प्राप्त हुए, इसके कारण से ये हमारा हो गया अनुचुंबकीय। और साथ में यहाँ पर हमें इसके ज्यामिति के बारे में बोला गया था कि इसकी जटिल आयन की ज्यामिति क्रमशः क्या होगी, तो हम कह सकते हैं कि ज्यामिति हमें क्या मिली, चतुष्फलकीय। और यही दोस्तों मैं प्रश्न में पूछा गया था, जो कि हमारे प्रश्न का उत्तर है। तो आशा करता हूँ दोस्तों आपको प्रश्न समझ आया होगा। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET I I T JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।